पूसकार दोस्तों बहुत स्वागत है आपका अच्छी टिप्स यूट्यूब चैनल में आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी सुभा सुभा कर ले दूद और मनी प्लांट का यह टोटका चपड़ फाड़ कर आएगा पैसा दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके तो चलिए शुरू करते हैं कहते हैं घर में मनी प्लांट लगाने से धन की कभी कोई कमी नहीं होती है लेकिन कई बार लोग घर में मनी प्लांट तो लगा लेते हैं लेकिन फिर भी उनकी धन संबंधित समस्याओं का समाधान नहीं होता है यदि आपके घर भी अच्छा खासा हरा भरा मनी प्लांट होने के बावजूद पैसों की दिक्कत आती है तो टेंशन न ले आज हम आपको मनी प्लांट और दूद का एक शांदार टोटका बताने जा रहे हैं दूद और मनी प्लांट में क्या है संबंद? मनी प्लांट को लोग घर में धन की आवक बढ़ाने के लिए लगाते हैं वही मालक्ष्मी को भी धन की देवी कहा जाता है लक्ष्मी जी को प्रसंद करना हो तो उन्हें भोग में दूद की बनी मिठाई चड़ाई जाती है इसलिए यदि आप मनी प्लांट के साथ दूद का उपाय करेंगे तो मालक्ष्मी खुश होंगी इसके बाद आपके घर पैसों की कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी मन की इच्छा पूर्ण करने का उपाय यदि आपके मन में कोई इच्छा दबी हुई है तो आप मनी प्लांट और दूद का एक खास उपाय कर अपनी हर मनोकामना पूर्ण कर सकते हैं इसके लिए आपको रोज सुभन हधो कर और साफ कपड़े पहन कर मनी प्लांट में थोड़ा सा कच्छा दूद चढ़ाना चाहिए यह दूद चढ़ाते समय मन में अपनी मनोकामना भी कहे आपकी हुराद जल्द ही पूर्ण हो जाएगी पैसो की आवक बढ़ाने का उपाय यदि आप जल्द से जल्द धनवान बनना चाहते हैं और घर में पैसों की आवक बढ़ाना चाहते हैं तो यह उपाए आपके लिए है रोज सुभा उठकर सुर्योदे के पूर्व मनी प्लांट में दूध मिश्रित पानी चड़ाएं इससे आपके घर पैसों की कमी कभी नहीं होगी घर में खूब पैसा आएगा धन कमाने के नए लिखे जिसके पास आपका पैसा रुका हुआ है इसके बाद कागज को फोल्ड कर दे अब इस कागज पर दूद के कुछ छीटे छिड़के फिर इस कागज को मनी प्लांट की जड़ में दबा दे ऐसा करने से आपका अटक हुआ पैसा वापस मिल जाएगा चोरी करके न इस लिए इसे कभी भी सो चिर कर नहीं लगाए वैसे भी चोरी की चीज कभी लाब नहीं देती है इसके अलावा काच की बोतल में भी मनी प्लांट लगाने से बचे तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप इस वीडियो को